Shri Sanyam Lodha.
माननीय सभापति महोदय, मैं आपके माध्यम से rajasthan के कृषि मंत्री और पशुपालन मंत्री को बेहतरीन प्रबंधन के लिए बधाई देना चाहता हूं कि चाहे rajasthan में बकरियां कम हो गई हो, भेड़ें घट गई हो, ऊँट घट गए हो, लेकिन इसके बावजूद उन्होंने rajasthan का झंडा बुलंद रखा है। दूध के लिहाज से पूरे देश में rajasthan दूसरे नंबर का उत्पादक देश है माननीय सभापति महोदय। ऊन के लिहाज से पूरे मुल्क में rajasthan आज भी पहले नंबर का देश बना हुआ है। और बकरियों का जो बेचने का शेयर है rajasthan का, वो पूरे देश में 35% है माननीय सभापति महोदय। और इतना ही नहीं, माननीय कृषि मंत्री जी ने, पशुपालन मंत्री जी ने नवाचार भी किया है और बकरी के दूध से साबुन बनाने का नवाचार उन्होंने किया है और जो सेल्फ हेल्प ग्रुप के जरिए सफलता की ओर अग्रसर है। मैं सभापति महोदय आपको याद दिलाना चाहूंगा कि जब पाकिस्तान की ओर से टिड्डियों का हमला हुआ तो हमारे मंत्री जी ने पूरे rajasthan के किसानों को अपने विभाग के माध्यम से सचेत किया। रात को जहां पर टिड्डियां आ गई तो सुबह होने से पहले हमारे कृषि विभाग के अधिकारी अपने तमाम संसाधन लेकर के वहां पहुंचे और जो एक बड़े नुकसान का खतरा rajasthan का kisan महसूस करता था, माननीय सभापति महोदय, ये उनके लीडरशिप का नतीजा है कि rajasthan के kisan को उससे बचाया जा सके। माननीय सभापति महोदय, अभी रानीवाड़ा से आने वाले माननीय सदस्य ने कांग्रेस के 50 साल का हिसाब पूछा। माननीय सभापति महोदय, जब ये मुल्क आजाद हुआ, 200 साल अंग्रेजों ने इस मुल्क को लूटा हुआ था, बदहाल हालत में था, एक सुई हम पैदा नहीं करते थे और उस वक्त बिजली सिर्फ देश के 20 गांवों में थी, टेलीफोन देश के सिर्फ राजा महाराजाओं के पास थे, भारत के पास सिर्फ 4 विमान थे और 10 टैंक थे। उस हालात से उठाकर आज जो दुनिया की महाशक्ति के रूप में भारत खड़ा है, वो कांग्रेस पार्टी की बदौलत। माननीय सभापति महोदय, मैं आपको याद दिलाना चाहूंगा वो समय कि हमारे देश के पास खाने को नहीं था। इंदिरा गांधी अमेरिका गेहूं लेने के लिए गई थी और सड़ा हुआ गेहूं इंदिरा गांधी को दिया था। वो इतना, उन्होंने अपने आप को इतना अपमानित महसूस किया कि तुरंत आकर के बॉम्बे में योजना आयोग की बैठक बुलाई और उनको निर्देश दिए कि मैं देश का विद्युतीकरण करना चाहती हूं। और जिस हरित क्रांति की हम बात करते हैं वो उस दिन इंदिरा गांधी और कांग्रेस पार्टी के लिए।
जो मुल्क खाद्यान्न के भंडार जिसके खाली थे, आज जिसके खाद्यान्न के भंडार भरे हुए हैं, दुनिया के दूसरे देशों को वो निर्यात कर रहा है, ये सब कांग्रेस पार्टी, पंडित नेहरू और इंदिरा गांधी के प्रयासों की बदौलत है माननीय सभापति महोदय। उसके बाद भी मुल्क को आगे ले जाने के लिए देश के प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह जी ने सोचा और देश का पहला किसान राष्ट्रीय किसान आयोग बनाया, जिसका प्रतिपक्ष के उपनेता ने स्वामीनाथन आयोग के नाम से जिक्र किया। वो स्वामीनाथन उस आयोग के चेयरमैन थे। उन्होंने रिपोर्ट दी, मनमोहन सिंह जी के वक्त दी, और मनमोहन सिंह जी ने उस रिपोर्ट को एक्सेप्ट किया और उस दिशा में कैसे आगे बढ़ाया जाए, kisan का कैसे फायदा हो, गुजरात के मुख्यमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में एक कमेटी का गठन किया कि वो सुझाव दे। माननीय सभापति महोदय, श्री नरेंद्र मोदी ने गुजरात के मुख्यमंत्री रहते हुए जो रिपोर्ट सौंपी, उसमें उन्होंने लिखा कि अगर हम किसानों की तरक्की चाहते हैं तो मिनिमम सपोर्ट प्राइस को हमको कानून का हिस्सा बनाना चाहिए, ये लिखित में उन्होंने दिया। अब माननीय सभापति महोदय, मनमोहन सिंह जी की सरकार की विदाई हो गई। जिस मिनिमम सपोर्ट की प्राइस की बात प्रतिपक्ष के उपनेता कर रहे थे, मैं पूछना चाहता हूं आपके माध्यम से कि क्या स्वामीनाथन आयोग ने जिस मिनिमम सपोर्ट प्राइस के फॉर्मूले को दिया, क्या आपकी सरकार ने उसको लागू किया? क्या C2 फॉर्मूले के आधार पर किसानों को मिनिमम सपोर्ट प्राइस का पैसा मिल रहा है? माननीय सभापति महोदय, देश के kisan को 16 रुपया दिन का दे रहे हैं, 16 रुपया दिन का, और कह रहे हैं kisan सम्मान निधि, और उसमें भी किसी को पहली किस्त मिली तो दूसरी नहीं मिली, दूसरी मिली तो तीसरी नहीं मिली।
नहीं नहीं, बीच में नहीं, बीच में नहीं, प्लीज प्लीज, ये क्या तरीका है?
माननीय सभापति महोदय, लाखों kisan ऐसा है कि जिसको पूरा 6000 रुपया नहीं मिला।
नहीं नहीं, आपको नहीं बोलना कुछ भी, उनको अपने बात करने का अधिकार है, बोलने दें आप।
और rajasthan में भी आप चाहे तो सहकारिता विभाग से उस आंकड़े का अवलोकन कर सकते हैं कि rajasthan के कितने लाख किसानों को दूसरी या तीसरी किस्त नहीं मिली। माननीय सभापति महोदय, मैं आपके माध्यम से निवेदन करना चाहता हूं, ये किसानों के साथ किस तरीके का व्यवहार कर रहे हैं वो तो भारत नहीं पूरी दुनिया ने देखा है कि किस तरीके से कांटे किसानों के रास्ते में बिछाए गए हैं। और अब मैं आपके माध्यम से बताऊंगा कि 19-20 के अंदर जो मिनिमम सपोर्ट प्राइस थी वो 20-21 में क्या हुई। माननीय सभापति महोदय, धान के अंदर इन्होंने मिनिमम सपोर्ट प्राइस 19-20 की तुलना में 20-21 में कितनी बढ़ाई? 53 पैसे प्रति किलो, 53 पैसे प्रति किलो। और आप अपने तरीके से आकलन करें, मैं अपने तरीके से बताऊंगा।
अपनी बात रखें, अपनी बात रखें, समाप्त करें आप।
हाँ, विपक्ष के उपनेता कह रहे हैं अगर 53 से 54 पैसे हो तो बता देना आप। माननीय सभापति महोदय, ज्वार के अंदर 70 पैसे प्रति किलो पिछले साल की तुलना में, और माननीय सभापति महोदय मूंग के अंदर 1 रुपया 46 पैसे प्रति किलो, उड़द के अंदर 3 रुपया प्रति किलो, गेहूं के अंदर 50 पैसे प्रति किलो और चने के अंदर 2 रुपए 25 पैसे प्रति किलो। और ये किसानों के मसीहा बनना चाहते हैं, ये किसानों के मसीहा बनना चाहते हैं। अरे आपका तो वादा था कि 2022 के अंदर किसानों की आमदनी दुगनी करेंगे, क्या हुआ उस वादे का? ये 4-4 पैसे किसानों के बढ़ा करके देश के किसानों का मखौल बनाना चाहते हैं, उस गरीब को और गर्त में ले जाना चाहते हैं, पाताल में ले जाना चाहते हैं। और माननीय सभापति महोदय,
2 मिनट में समाप्त करें।
मैं आपके माध्यम से यह भी निवेदन करूंगा कि इन्होंने अपनी सरकार आने के बाद कितनी योजनाओं का शेयर 100% से घटाकर 60-40 पर लाए हैं। NFSM wheat 100% funding पहले भारत सरकार करती थी, अब 60-40 पर लेकर के आए। NFSM pulses 100% पहले भारत सरकार फंडिंग करती थी, अब 60-40 पर लाए। NFSM commercial crop 100% पहले भारत सरकार फंडिंग करती थी, अब 60-40 पर लेकर के आए। NFSM coarse cereals 100% पहले भारत सरकार फंडिंग करती थी, अब 60-40 पर लेकर के आए। नेशनल ऑयल सीड 75-25 का रेशियो था, माननीय सभापति महोदय, उसको भी घटा करके 60-40 पर लाए। National oil seed and oil palm mission वो भी 75-25 पे थी, उसको भी घटाकर 60-40 पर लाए। NMET agriculture extension 90-10 पे था, उसको घटाकर 60-40 पे लाए। ई गवर्नेंस 100% थी, उसको घटा करके 60-40 पर लाए। एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग NMIT 75-25 थी, 60-40 पर लाए। Seed and planting material 75-25 था, उसको 60-40 पे लाए। प्लांट क्वारंटाइन 100 पे था, उसको 60-40 पे लाए।
नहीं, अच्छा नहीं है, बिल्कुल नहीं, शांत रहे।
NMSA rain fed area development 100 पर थी, उसको 60-40 पर लाए। NMSA soil health card 75-25 थी, उसको 60-40 पे लाए। भारत सभापति महोदय, भारत सरकार की सारी योजनाएं
अंकित नहीं होगा किसी का। विराजिए आप, विराजिए, विराजिए, मान्य सदस्य विराजिए, प्लीज प्लीज सहयोग करें, प्लीज सहयोग करें, विराजिए आप, विराजिए, सहयोग करें, प्लीज प्लीज सहयोग करें, सहयोग करें, विराजिए आप।
और माननीय सभापति महोदय,
एक मिनट में समाप्त करें। प्लीज प्लीज सहयोग करें, प्लीज सहयोग करें, प्लीज प्लीज
अभी तो शुरू किया है, मैं दो बातें और कह के निवेदन करता हूं, अपनी बात खत्म करता हूं। कृषि क्षेत्र के अंदर आलोचना मौजूदा सरकार की करते हैं, पर अपना आईना भी देख लेना चाहिए। एक दुष्यंत कुमार का शेर है कि कहां तो तय था चिराग हर घर के लिए, कहां चिराग महेश्वर नहीं शहर के लिए। पूरे देश का किसान समुदाय आंदोलित है, लेकिन आपकी जेब से क्या मांग रहा है वो? सिर्फ ये मांग रहा है कि जो फसल पैदा कर रहा है उस पर इतना मुनाफा होना चाहिए। ये लिख करके कानून का हिस्सा बनाने में आपको क्या ऐतराज है, अगर आप किसानों का भला करना चाहते हो? माननीय सभापति महोदय, कृषि क्षेत्र की भागीदारी का मैं दो बिंदु आपको निवेदन करके अपनी बात खत्म करूंगा। rajasthan में जब ashok gehlot साहब की सरकार आई 2008-9 में, जीएसडीपी में कृषि क्षेत्र की भागीदारी थी 24.01%। 5 साल सरकार रही, 13-14 में जब इनको सरकार सौंपी तो जीएसडीपी में कृषि क्षेत्र की भागीदारी बढ़कर हो गई 28.24%। और आपने वापस जब सरकार दी 2018-19 में, तो कृषि क्षेत्र की भागीदारी जीएसडीपी में घटकर रह गई 25.16%। ये तो आपकी 5 साल की उपलब्धि। और दूसरा, कृषि की वृद्धि दर 2008-9 में जब आपने सरकार दी, कृषि की वृद्धि दर थी 4.19%, जो 2013-14 में वापस आपको सरकार सौंपी ashok gehlot ने, बढ़कर के दी 8.94%।
समाप्त करें,
और आपने 2018-19 में वापस जब ashok gehlot को सरकार सौंपी तो वो घटकर रह गई 4.9%।
समाप्त करें, प्लीज सहयोग करें। विराजिए।
माननीय सभापति महोदय, एक लास्ट बात कहता हूं, जो एक मिनट, एक मछली के बारे में बात कहता हूं, मछली के बारे में।
श्री नारायण बेनीवाल, मत करिए यार ऐसा।
माननीय सभापति महोदय,
एक मिनट में समाप्त करें, प्लीज प्लीज सहयोग करें, एक मिनट में समाप्त करें,
एक मिनट खाली। मंत्री जी, मैंने ये सब बातें तो रख दी, अब मैं आपसे विनती ये कर रहा हूं कि आपका मछली के अंदर आपकी इनकम घट रही है। पिछले साल जो इनकम थी आपकी 64 करोड़, वो घटकर इस साल रह गई है 25-26 करोड़। और दूसरा, आपके विभाग की जो हालत है, 461 पोस्ट है आपके मछली डिपार्टमेंट में, इसमें से 178 खाली है, 178 काम कर रहे हैं, 283 पद खाली पड़े हुए हैं। और माननीय सभापति महोदय, ज्यादातर ठेके गए नहीं है।
समाप्त करें। श्री नारायण बेनीवाल प्लीज विराजिए, माननीय सदस्य विराजिए आप।
आपको क्या तकलीफ हो रही है? क्या तकलीफ हो रही है आपको?
श्री नारायण बेनीवाल प्लीज, माननीय सदस्य, माननीय सदस्य प्लीज सहयोग करें।
rajasthan की सरकार और ज्यादा मछली उत्पादित करे और मारे जैन के।
माननीय सदस्य उपनेता महोदय।